भारत में जारी कोरोना संकट के बीच खतरनाक अफ्रीकन स्वाइन फीवर के बढ़ते मामलों ने चिंता बढ़ा दी है असम, तृपूरा, मिजोरम के बाद यूपी के लखनव और बरेली में भी अफ्रीकन स्वाइन फीवर की पुष्टी हुई है इसके बाद इलाके को संक्रमित छेतर घोशित कर दिया गया है और लोगों से साबधान रहने की अपील की गई है दरसल जिस इलाके में अफ्रीकन स्वाइन फीवर के मामले मिलते हैं भारत सरकार की एडवाईजरी के मुताबिक उसके एक किलोमीटर के दाइरे को संक्रमित छेतर घोशित कर दिया जाता है। इस छेतर में आने वाले सभी सुवरों को क्वारंटीन कर दिया जाता है। इसके अलावा पशुओं को लाने और ले जाने पर रोक लगा दी जाती है। अफ्रीकन स्वाइन फीवर को बेहत खतरनाक और संक्रामक माना जाता है। मेडिकल एक्षपर्ट के मुताविक अफ्रीकी स्वाइन फ्लू और अफ्रीकन स्वाइन फीवर में अंतर है। अफ्रीकन स्वाइन फीवर एक संक्रामक वाइरल बिमारी है ये जंगली और पालतु दोनों स्वरों को प्रभावित करता है ये बिमारी दूसी ट्रकों कपडों और खाने से तेजी से फैलता है इसका इलाज संभव नहीं है असम मिजोरम त्रिपुरा यूपी में इसके केज बुखार डिप्रेशन समित कई समस्याएं शुरू हो जाती है जबकि अफ्रीकी स्वाइन फुलू सुवरों में इंफ्लुएंजा से जुड़ा है ये वाइरस सुवरों में इंफ्लुएंजा जैसी बीमारी का कारण बनता है बड़ी बात यह है कि अफ्रीकी स्वाइन ч garant अफ़ीक स्वाइन फीवर के केस मिलने लगे हैं हालाकि अफ़ीक कि स्वाइन फूलु मनुश्यों को प्रभावित करता है इसके वाइरस को H1N1 कहा जाता है यह वाइरस संक्रमित से दूसरे व्यक्ति को संक्रमित करता है संक्रमित की अब धी एक से साथ दिनों तक रहती है संक्रमित मनुस में सिर दर्द शरीर में दर्द बहती नाक गले में खरास ठकान उल्टी बुखार जैसे लक्षन देखे जाते हैं ये वाइरस सीधे तौर पर मनुस्यों को प्रभावित नहीं करता है लेकिन प्रभावित पसुओं को इस खबर में फिलहाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ